Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं CG S I exam को टारगेट करते हुए बायोलॉजी के दूसरे महत्वपूर्ण सेशन को, जिसमें कि कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न आज के सेशन में हम शामिल कर रहे हैं, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पे, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि इनमें से कौन है? Which of the following is the smallest endocrine gland in the human body? The options are liver, pancreas, pituitary gland and thyroid. क्या है इसका उत्तर? अगर इसका उत्तर अगर आप नोट करना चाहें तो सबसे पहले यहाँ पे उत्तर लिख लीजिए, ये है option number C. Only 0.6 ग्राम होता है आपके इंडोक्राइन ग्लैंड, है ना, किसका? इंडोक्राइन ग्लैंड का, जिसका नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड या पीयूष ग्रंथि। आपको अगर यहाँ पे पूछा जाए सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है कहा जाएगा, तो यहाँ पे आप क्या टिक करेंगे? थायराइड को करेंगे, ठीक है। बट ओवरऑल देखो यहाँ पे एक वर्ड यूज किया गया है इंडोक्राइन ग्लैंड। इंडोक्राइन ग्लैंड होगा तभी आप थायराइड को टिक करेंगे, अदरवाइज आपको पता है इन जनरली अगर ग्लैंड कहा जाएगा, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि या ग्लैंड कहा जाएगा तो वो होता है आपका क्या होता है? लीवर। लेकिन वो इंडोक्राइन नहीं है, वो क्या है, वहां पे आपको एंजाइम सीक्रेट वो करता है, ठीक है, वो एक्सोक्राइन है कह सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे इस बात को ध्यान रखना है कि इंडोक्राइन ग्लैंड हमेशा क्या सीक्रेट करते हैं? हार्मोन सीक्रेट करते हैं, जबकि जो एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं होते वो एंजाइम सीक्रेट करते हैं, जैसे कि लीवर्स या दूसरे ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखना है। तो आपको यहाँ पे इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सी। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे एक वर्ड एक और दिया हुआ ऑप्शन पैंक्रियास। पैंक्रियास एक ऐसा ग्लैंड है, ग्रंथि है, जिसे हम कहते हैं मिक्सोक्राइन या मीजोक्राइन ग्लैंड कह सकते हैं, जिसका मतलब ये होता है मिश्रित ग्रंथि, जो इंडोक्राइन के रूप में भी काम करता है और एक्सोक्राइन के रूप में भी काम करता है, यानी कि वो एंजाइम भी सीक्रेट करेगा और वो हार्मोन्स भी सीक्रेट करेगा। क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू चलते हैं। मानव शरीर में लैंगरहैंस की दीपिकाएं कहाँ पाई जाती है? Where are the islets of Langerhans found in the human body? Very very important है। लैंगरहैंस की दीपिका जो पाई जाती है, आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, ये पाई जाती है आपके किसमें पाई जाती है? That is a pancreas. Pancreas में तीन, तीन प्रकार के सेल या कोशिकाएं होती हैं, अल्फा, बीटा और गामा। गामा को हम डेल्टा भी कह देते हैं। तो इसे देखिए, इसे किस प्रकार समझेंगे। हमारे पास क्या है, तीन प्रकार की अल्फा, बीटा और गामा। अल्फा से हमारा निकलता है, क्या निकलता है? ग्लूकेगॉन। ग्लूकेगॉन नाम का हार्मोन निकलता है, ठीक है। बीटा से क्या निकलता है? इंसुलिन निकलता है, इंसुलिन निकलता है। और यहाँ पे गामा से क्या निकलता है? सोमैटोस्टेटिन निकलता है, सोमैटोस्टेटिन निकलता है। ये तीन प्रकार के हार्मोन निकलते हैं, ठीक है। ये बात ध्यान रखना।
ग्लूकेगॉन क्या करता है? आपको ग्लूकोज को ग्लू-, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में तोड़ने में मदद करता है, ठीक। और इंसुलिन क्या करता है? ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को कंट्रोल करता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। इसीलिए कभी किसी के बॉडी में इंसुलिन हार्मोन की कमी होती है तो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण उसको क्या होता है? डायबिटीज नाम का डिसऑर्डर हो जाता है, ठीक है, यानी मधुमेह हो जाता है। सोमैटोस्टैटिन क्या काम करता है? तो सोमैटोस्टैटिन आप जानते हैं फूड का एसिमिलेशन यानी कि स्वांगीकरण में मदद करता है, ठीक है। पचित भोज्य पदार्थों से जो चीज़ें आपको प्राप्त होती है उसको क्या एब्जॉर्ब करना क्या कहलाता है? एसिमिलेशन या कह, कहा जाएगा, उसे कहते हैं स्वांगीकरण, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। तो लैंगरहैंस की दीपिका कहाँ पाई जाती है? अग्नाशय में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, मस्तिष्क का कौन सा भाग है ना बुद्धि, स्मृति, भावनाओं का केंद्र होता है? मेडुला ऑब्लांगेटा, हाइपोथैलेमस, सेरेबेलम या फिर सेरेब्रम। एक बात आप याद रखिएगा, ऐसा होता है कि जिसका सेरेब्रम सबसे ज़्यादा डेवलप होता है तो उसका आईक्यू लेवल या उसका वो इंटेलिजेंस जो होता है वो ज़्यादा होता है, यानी वो ज़्यादा बुद्धिमान व्यक्ति होता है हम कह सकते हैं, ठीक है। तो सेरेब्रम इसका सही उत्तर है, ठीक है। सेरेब्रम किसी का ज़्यादा डेवलप होगा तो वो सबसे ज़्यादा बुद्धिमान होता है। एक बात और याद रखिएगा, मस्तिष्क यानी ब्रेन जो क्या है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का भाग होता है, वो ब्रेन का सबसे महत्वपूर्ण भाग जो होता है उस ब्रेन का वो होता है सेरेब्रम या आ, यहाँ पे कह रहे हैं सेरेब्रम, है ना। तो उसको वो सबसे महत्वपूर्ण भाग भी होता है और सबसे बड़ा भाग भी होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। Spinal cord, the function of spinal cord, मेरुरज्जु का कार्य क्या है? मस्तिष्क से आने वाले और जाने वाले उद्दीपनों का संवहन करना, यानी स्टिमुलेटिव स्टिमुली का जो है आप कंडक्शन देख रहे हैं, प्रतिवर्ती क्रिया का रेगुलेशन, रिफ्लेक्स एक्शन, या फिर मेमोरी, या फिर ए एंड बी। तो क्या है इसका उत्तर? तो देखिए यहाँ पे आपको दिया हुआ है स्पाइनल कॉर्ड। तो स्पाइनल कॉर्ड की जब भी बात होती है, spinal cord central nervous system के दो भाग हैं, आप सभी को पता होगा, एक है आपका ब्रेन, दूसरा होता है स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का। तो वहाँ पे मेरु रज्जु का जो सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है, एक काम यहाँ पे देख रहे हैं वो है आपका रिफ्लेक्स एक्शन। तो ये तो करेक्ट है, लेकिन हमारे पास ऑप्शन ए एंड बी दोनों दिया हुआ है, तो ए चेक कर लेते हैं। हाँ, ब्रेन से जितने भी जो स्टिमुली आते हैं, जो उद्दीपन आते हैं, उसका कंडक्शन यानी संवहन करने में भी ये मदद करता है, इसलिए उसका उत्तर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। इसका आंसर क्या है आपका, डी हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, पुरुषों की नसबंदी को कहा जाता है, the sterilization of man is called, ठीक है। तो यहाँ पे दो वर्ड यूज, तीन वर्ड दिया हुआ है, ट्यूबेक्टोमी, वेसेक्टोमी और एमनियोसेंटेसिस, ठीक है। अगर इसे कहा जाएगा ठीक है, तो वैसेक्टोमी कहा जाता है पुरुषों की नसबंदी को, जिसमें कि उनके शुक्र जनन नलिका को क्या है, बांध दिया जाता है बाई, अ, जो है ऑपरेशन के द्वारा, और उसके बाद देखते हैं वो, अ, लाइक स्पर्म आगे नहीं निकल पाता। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं वैसो-, वैसेक्टोमी इसका अंतर है, और अगर ये महिलाओं में होता है तो ट्यूबेक्टोमी होता है। ठीक है, ट्यूब पहले ये बहुत प्रचलित हुआ करता था ट्यूबेक्टोमी, वैसेक्टोमी, है ना। अब, अब देखते हैं तीसरा वर्ड दिया एमनियोसेंटेसिस, है ना। एमनियोसेंटोसिस क्या है ये कहा जाता है, तो प्रसव पूर्व जो है भ्रूण परीक्षण को हम एमनियोसेंटेसिस कह देते हैं। इसका मिस यूज जो है किया जाता है, इसीलिए ये प्रतिबंधित है। ठीक है, जनरली क्या है, अ, जो है बालक और बालिकाओं में अंतर करने के कारण, है ना, इसमें इसका मिस यूज ज़्यादा हो रहा था, इसलिए एमनियोसेंटेसिस जो है प्रतिबंधित है, इसलिए सभी हॉस्पिटल में ये लिखा भी आपको दिख जाएगा। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, इसका आंसर आपको मैंने बता दिया था, वो है बी। ठीक, सिक्स क्वेश्चन, ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध कौन सा टीका लगाया जाता है? Which vaccine is given against the tuberculosis? ठीक है, एमडीटी, एमडीटी तो किस में लगाया जाता है भाई? एमडीटी कुष्ठ रोग में, लेप्रोसी में लगाया जाता है। डीपीटी तो तीन वर्ड है, डीपीटी, डी का मतलब डिप्थीरिया, पी का मतलब पर्टुसिस, है ना, और टी का मतलब टिटेनस। ये तीनों चीज़ों में डीपीटी का यूज़ किया जाता है। ठीक है, एमडीटी किस में यूज़ किया था मैंने कहा लेप्रोसी या कुष्ठ रोग में। डीपीटी किस में होता है तो डिप्थीरिया, पर्टुसिस, है ना, और तीसरा है आपका क्या है, टीटेनस। ठीक, अब बीसीजी, बीसीजी का फुल फॉर्म पूछा जाता है, बैसिलस कैलीमेटी ग्यूरिन। ठीक है, बैसिलस कैलीमेटी ग्यूरिन, तो ये होता है आपका किस में लगाया जाता है, टीबी में, टीबी में ये इसे लगाया जाता है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, C is the right answer. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोविड वायरस का नाम है, the name of the COVID nineteen virus, क्या नाम है? रेट्रोवायरस। रेट्रोवायरस किसे कहते हैं? ऐसा वायरस जिसमें कि डीएनए ना हो के आरएनए हो, तो उसे रेट्रोवायरस कह दिया जाता है। तो रेट्रोवायरस तो नहीं है, है ना, आपको पता है कि ये एक सार्स फैमिली का ही वायरस है। तो SARS CoV two, SARS CoV two क्या है, इसका सही उत्तर है, है ना, आपका कोविड नाइन्टीन वायरस का नाम। ठीक, अब एच वन एन वन क्या है पूछा जाए तो एच वन एन वन जो है स्वाइन फ्लू के लिए रिस्पॉन्सिबल वायरस है। ठीक है, अगर H five one N one कह दिया जाए तो वो बर्ड फ्लू के लिए है। H one N one swine flu, H five N one वो है आपका बर्ड फ्लू। क्लियर हो गया? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, टीका या वैक्सीनेशन का आविष्कार किसने किया था? हु इन्वेंटेड द वैक्सीन? तो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है लुई पाश्चर। लुई पाश्चर साहब ने क्या किया था? लुई पाश्चर साहब ने भाई रेबीज का टीका का डिस्कवर किया था, इन्वेंशन किया था। और दूसरा वहाँ देखते हैं कि लुई पाश्चर साहब ने पाश्चर वर्ड आ रहे हैं तो पाश्चुरीकरण की खोज की थी। ठीक है, यहाँ पे याद रखना, तो रेबीज का टीका और पाश्चुरीकरण किन की देन है? आपके लुई पाश्चर की।
एडवर्ड जेनर साहब की देन है क्या है आपकी स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स मतलब स्मॉल मतलब छोटा नहीं है, स्मॉल मतलब बड़ी माता होती है यहाँ पे, याद रखना, थोड़ा अलग नाम है, थोड़ा अपवाद वाला नाम है। स्मॉल पॉक्स मतलब बड़ी माता है ना, ये बात ध्यान रखना। और छोटी माता के लिए हम चिकन पॉक्स यूज करते हैं, ठीक है। तो एडवर्ड जेनर साहब ने यहाँ पे स्मॉल पॉक्स का टीका उन्होंने क्या किया था, आ, जो है उन्होंने इन्वेंशन किया था। और यहाँ पे जो बड़ी माता है, बड़ी माता चेचक जो बहुत पहले जो है बहुत ज़्यादा घातक हुआ करता था, उनके लिए वो टीका का आविष्कार किया था, ठीक है, एडवर्ड जेनर साहब ने। तो याद रखिएगा, चेचक का टीका या बड़ी माता का टीका या स्मॉल पॉक्स का टीका एक ही मतलब है सब, ठीक है, लुई एडवर्ड जेनर साहब ने किया था, है ना। यहाँ पे बड़ी माता के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी स्मॉल पॉक्स के लिए कौन सा वायरस रिस्पॉन्सिबल होता है, तो वेरियोला वायरस, ठीक। और स्मॉल पॉक्स ये वेरियोला वायरस हो गया, यानी बड़ी माता हो गया, चेचक हो गया। लेकिन अगर चिकन पॉक्स के लिए कौन सा ऐसा, आ, जो है वायरस रिस्पॉन्सिबल है कहा जाएगा, तो वहाँ वेरीसेला वायरस। तो आप चिकन पॉक्स से वेरीसेला याद रखना, और स्मॉल पॉक्स यानी बड़ी माता से वेरिओला वायरस, ठीक है। क्लियर हो गया आप सभी को। एडवर्ड, अ, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब ने क्या पेनिसिलिन का डिस्कवर, अ, इन्वेंशन किया था, है ना। और उसके बाद देखते हैं वहाँ पे रॉबर्ट कोच साहब ने, रॉबर्ट कोच साहब ने क्या किया था बताइए। तो रॉबर्ट कोच का भी बहुत बड़ा योगदान है इस, इन्होंने क्या है टीबी के बैक्टीरिया की खोज की थी, ठीक है, ये बात आप याद रखना। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुमेलित है, कौन सा सुमेलित है? कालाजार या कालाजार किससे होता है, क्या वो बैक्टीरिया से होता है? कालाजार किससे होता है अगर आपको कहा जाए तो कालाजार होता है लिस्मानिया डोनोवानी नाम का एक प्रोटोजोआ। तो यहाँ पे कैसे लिखेंगे इसे इस प्रकार समझ लें कि ये जो होता है आपका, ये है आपका प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ, ठीक है। और उसके बाद देखते हैं काली खांसी या वूफिंग कफ कहते हैं, ये फंगस से होता है क्या? तो काली खांसी भाई बैक्टीरिया से होता है, ठीक है, काली खांसी बैक्टीरिया से होता है। तो सही सुमेलित करना है, तो पहला दूसरा तो गलत हो गया। मलेरिया किससे होता है? मलेरिया के लिए आपको पता है मादा एनाफिलिस यानी कि फीमेल एनाफिलिस एक वेक्टर या वाहक का काम करती है, लेकिन वो होता है किसके, किसके कारण होता है? प्लाज्मोडियम पैरासाइट नाम से होता है। तो प्लाज्मोडियम पैरासाइट क्या है? ये भी एक प्रकार का प्रोटोजोआ है, तो ये भी उत्तर गलत है। अब बात करते हैं अस्थमा या फंगस। तो फंगस याद, अस्थमा जो होता है, यस, ये यही रीज़न है कि फंगस के कारण जो है दमा या आपका अस्थमा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, फिर सिमिलर टाइप के है ना, थोड़ा डिफिकल्ट जरूर लगेगा लेकिन बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। यहाँ पे ध्यान रखना कि सुमेलित है, फिर से मैच करना है। हैजा किसके कारण होता है? तो हैजा होता है, याद रखना, हैजा या कॉलेरा, तो विब्रियो कॉलेरा, कॉलेरा वर्ड से याद रख लेना। तो इसका उत्तर तो ये होना चाहिए, तो पहला उत्तर गलत है, पहला क्या है, गलत है।
अब दूसरा यहाँ पे देखिए टाइफाइड, टाइफाइड तो होता है सालमोला, साल्मोनेला टाइफी के कारण, तो अगर हम इसे कहते तो उसका उत्तर तो ये होता, ठीक है, उसका उत्तर क्या होता, ये हो जाता आपका, तो ये भी गलत हो गया सेकंड वाला, ठीक। तीसरा देखते हैं तपेदिक या टीबी कहते हैं, अभी हमने पढ़ा तो टीबी के लिए क्या रिस्पॉन्सिबल होता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस वो टीबी के लिए होता है, तो ये भी गलत है, ठीक है। तो खसरा यानी कि मीजल्स किसके कारण, मॉर्बिली वायरस के कारण होता है, this is the right answer, ठीक है। तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, हैजा विब्रियो कॉलेरा के कारण होता है, है ना, टाइफाइड साल्मोनेला टाइफी के कारण होता है, टीबी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण होता है, और खसरा जो होता है वो मॉर्बिली वायरस के कारण होता है। तो इसका सही मैच है डी। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, पर्ण हरित यानी क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है, which of the following elements is found in the chlorophyll. तो आयरन, तांबा, मैग्नीशियम और मैग्नीज, तो मुख्यतः क्या पाया जाता है यहाँ पे हमारे पास, याद रखना है मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है। इसका ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, एग्जाम में पूछा जाता है। गैसीय स्थिति में कौन सा, में पाए जाने वाला हार्मोन कौन सा है, the hormones found in gaseous state is, एक ही तो ऐसा हार्मोन है जो गैस फॉर्म में मिलता है, है ना, उसका नाम है क्या है, राइपनिंग हार्मोन भी कह देते हैं, उसका नाम है क्या है, एथिलीन। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एथिलीन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या है, ए बी, ए बी ए इसे कह देते हैं, एब्सिसिक एसिड क्या कहा जाता है, ये क्या एक प्रकार का आपातकालीन हार्मोन इसके लिए कहा जाता है। आपातकालीन नहीं, नहीं कहेंगे, एक्चुअल में इसे कहेंगे जब भी प्रतिकूल परिस्थिति आती है, एडवर्स कंडीशन आता है, तो ए बी ए जो है वहाँ पे पत्तियों को गिराने में मदद करता है, ठीक है, ताकि वो पौधे में पानी की आपूर्ति बनी रह सके, ठीक है। तो ये ए बी ए हार्मोन कहलाता है। जिब्रेलिन आपको पता है, मैंने पहले भी बताया था प्रीवियस सेशन में कि ये, अ, जो है लंबाई बढ़ाने के लिए क्या है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है, ड्वार्फनेस गायब हो जाती है, है ना, इलोंगेशन ऑफ सेल या फिर कहें पौधों की लंबाई बढ़ाने के लिए यूज होता है। ऑक्सीन भी एक वृद्धि हार्मोन्स है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एथिलीन हो जाएगा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में पाए जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि है, ये वो क्वेश्चन आ ही गया जो पहले क्वेश्चन का फॉर्म है। तो देखिए यहाँ पे the largest gland in the human body, यहाँ पे बिल्कुल कहा नहीं गया है कि ये इंडोक्राइन है या एक्सोक्राइन है। तो इस केस में हमको सीधा-सीधा मानना है एक सामान्य ग्रंथि जिसे हम यकृत या लीवर कहते हैं, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। पैंक्रियास तो इंडोक्राइन ग्लैंड है और यह क्या मिश्रित ग्रंथि है जो हार्मोन और एंजाइम दोनों सिक्रेट करता है। वैसे ही बात करते हैं लार ग्रंथि, वो तो छोटा ही है, है ना। उसके बाद एड्रिनल ग्लैंड ये भी नहीं है, ठीक। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बी।
यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है, किस फॉर्म में होती है? कार्बोहाइड्रेट के रूप में, फैट के रूप में, प्रोटीन के रूप में या ग्लाइकोजन के रूप में? याद रखिएगा कि लीवर और मसल्स में जो होती है ग्लूकोज का जब आ, कहना चाहिए ज़्यादा मात्रा बढ़ जाता है तो वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है और ये एक्चुअल में यकृत यानी लीवर में ही स्टोर होती है। तो इसका आंसर क्या हो जा हो जाएगा? D is the right answer. ठीक है, ग्लाइकोजन के रूप में होती है। आपको एक बात याद रखना है कि ये तीनों चीज़ें देखिए, आप देख रहे हैं तीन चीज़ें, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, तीनों क्या हैं? मुख्य पोषक तत्व हैं, है ना, सबसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व हैं। तो यहाँ पे अगर आपको energy प्राप्त करनी है तो हम देखते हैं कि फैट, कार्बोहाइड्रेट, उसके बाद क्या है, प्रोटीन का क्या है, ब्रेकडाउन होगा। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट, फैट, उसके बाद जो है प्रोटीन होता है। और अगर जो है ग्लूकोज की मात्रा बढ़ती है तो ग्लाइकोजन के रूप में आपके लीवर और यहाँ पे मांसपेशियों में वो जमा होता है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मनुष्य के शरीर में आ, जो रक्त होता है उसका पीएच मान क्या है? The pH value of blood is human body is क्या है? 6.4, 4.8, 7.4, 8.4। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन दिखने वाला आपके पीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर है, याद रखना क्या है, 7.4। मतलब हल्का बेसिक होता है, हल्का बेसिक यानी कि थोड़ा सा क्षारीय होता है। अगर 7 हो तो न्यूट्रल, 7 से नीचे हो तो वो क्या होता है आपका अम्लीय एसिडिक, और 7 से ज़्यादा हो तो वो क्या है बेसिक यानी कि क्षारीय। तो 7.4 है तो थोड़ा सा बेसिक होता है, याद रखिएगा ब्लड का। लार किसके पाचन में मदद करता है? फैट, स्टार्च, प्रोटीन और विटामिन्स। तो जब कोई भी चीज़ें हम खाते हैं with the help of teeth, दांत की मदद से उसे चबाते हैं, छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ते हैं। तो ये जो तोड़ते हैं ना, इसमें हम देख रहे हैं तो आप उसमें देखिए क्या क्या होता है। वहाँ पे प्रोटीन हो सकता है, वहाँ पे फैट होता है, वहाँ पे कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, यानी स्टार्च भी कह सकते हैं उसे, स्टार्च होता है। उसमें विटामिन्स भी हो सकते हैं, उसमें क्या है मिनरल्स भी हो सकते हैं। तो जब यहाँ पे मुंह की बात करती है, बक्कल कैविटी में जो लार होती है, तो लार जो होती है वहाँ पे वो किसके मदद, किसके पाचन में काम आती है, वो बेसिकली है स्टार्च। तो स्टार्च के पाचन में मदद करती है। आपके बक्कल कैविटी में जो लार जो बहती है उसमें दो प्रकार का एंजाइम पाया जाता है। एक का नाम है एमाइलेस, एमाइलेस और दूसरे का नाम है, आप सभी को पता होगा, लाइसोजाइम। ठीक है, ये दोनों ही क्या है, आ, कहा जाता है कि स्टार्च के पाचन में वो मदद करता है। ठीक है, स्टार्च जो है पॉलीसैकेराइड है, उसे डाई में तोड़ेंगे, फिर मोनो में तोड़ेंगे, उसके बाद क्या आपका बॉडी यूज़ करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 16 क्वेश्चन हो चुका है तो आगे कुछ क्वेश्चन और देख लेते हैं।
मानव शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन किसके माध्यम से होता है? हीमोग्लोबिन, रुधिर प्लाज्मा, ए एन बी या रुधिर प्लेटलेट। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत आसानी से आप मिस्टेक करते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस में, तुरंत देखते हैं हीमोग्लोबिन टिक कर लेते हैं। तो ये तो सही है कि हीमोग्लोबिन सबसे ज़्यादा क्या करता है, इसके परिवहन में मदद करता है, ठीक है। लेकिन याद रखना कि रुधिर प्लाज्मा भी क्या है, हेल्प करता है इसके परिवहन में। तो हीमोग्लोबिन भी ऑप्शन है और प्लाज्मा भी ऑप्शन है, तो इसका उत्तर क्या है, ए एन बी दोनों है, ठीक है, यहाँ पे याद रखना। अब ये जो होता है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन से रिलेटेड एक क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, मैं बता देता हूँ कि जब हीमोग्लोबिन को मैंने एच बी लिख दिया, हीमोग्लोबिन जब ऑक्सीजन के साथ क्या करेगा, बाइंड होगा, तो ये क्या बनाएगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, ठीक है। दूसरा यही हीमोग्लोबिन क्या है, जब carbon dioxide के साथ बाइंड हो जाता है, जुड़ जाता है, तो क्या बनाएगा, कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन बनाता है, कार्बामिनो भी हम कह सकते हैं, ठीक है, कार्बामिनो हीमोग्लोबिन बनाता है, ठीक। और यही हीमोग्लोबिन जब कई बार होता है ना कि कहीं बिल्डिंग में आग लग जाती है तो कई लोग मर जाते हैं या कुछ लोग बहुत ज़्यादा तुरंत बेहोश हो जाते हैं, कुछ भी होता है, तो वहाँ पे आग लगने पर धुआं निकलता है, धुआं निकलता है तो उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड की बाइंडिंग कैपेसिटी इन दोनों से ज़्यादा है, तो जब कार्बन मोनोऑक्साइड कहीं पे निकलेगा तो तेज़ी से क्या बनाएगा, बाइंड होके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, और यही कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के कारण जो होती है दम घुटने से व्यक्ति की डेथ हो जाती है, क्योंकि कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन एक टॉक्सिक हीमोग्लोबिन बन, बन जाता है, ठीक है, एक टॉक्सिक कंपाउंड बन जाता है। तो ये बात ध्यान रखना है, Haemoglobin plus oxygen oxy haemoglobin, haemoglobin plus carbon dioxide carbamino haemoglobin, ये दोनों ऑक्सीजन और carbon dioxide के परिवहन इसी के थ्रू होता है। अब यहाँ पे तीसरा है, कभी कभार जैसे धुआं के संपर्क में आ जाते हैं, जैसे टायर का जलना, किसी बिल्डिंग में आग लगना या पराली का जलना या किसी प्रकार का जो ब्लैक कलर का जो धुआं निकलता है, मोस्टली उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड ज़्यादा होता है, तो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है। इसके कारण व्यक्ति की जो है सांस लेने में दिक्कत होती है, ज़्यादा दिक्कत होती है, तो व्यक्ति की डेथ हो जाती है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे ये आंसर मैंने बता दिया। चलो, एम्फीसीमा बीमारी का संबंध किससे है? किडनी से, वोकल कार्ड से, या फिर लंग से, या फिर हार्ट से। अगर यहाँ पे कहा जाएगा एम्फीसीमा, एम्फीसीमा क्या होता है, आपके लंग से यानी कि फेफड़े से रिलेटेड होता है। जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेते हैं तो हमारे बॉडी के अंदर जैसे जाती है तो दोनों लंग्स में वो जाती है, तो वहाँ पे लंग्स का जो अंतिम बिंदु होता है, लास्ट बिंदु होता है, उसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं, एल्वियोलाई कहते हैं या कूपिकाएं कहते हैं। वो कूपिकाएं यदि नष्ट हो जाती हैं ना, क्योंकि वही वहाँ से ही गैस का आदान प्रदान होता है, एक्सचेंज ऑफ carbon dioxide और ऑक्सीजन होता है, ठीक है। तो वहीं पे क्या होता है, अब वो नष्ट हो जाने पर क्या होता है कि एम्फीसीमा के कारण व्यक्ति को क्या लगता है, सांस भर जाती है या फिर सांस लेने में दिक्कत होती है, हम कह सकते हैं, जिसमें ऑक्सीजन की कमी, ऑक्सीजन का एक्सचेंज नहीं हो पाता और वहाँ पे पहले ही पुरानी सी ओ टू भरी होती है। तो एल्वियोलाई या फिर कहा जाएगा कि कूपिकाओं के नष्ट हो जाने के कारण जो होती है व्यक्ति की जो है फेफड़ों में प्रॉब्लम आ जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, ऑक्सीजन का आपूर्ति नहीं हो पाता, जिसके कारण यहाँ पे आ, उस व्यक्ति को एम्फीसीमा नाम की डिसीज हो जाती है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो C is the right answer. Next question की ओर मूव करते हैं कि कौन सी क्रिया है ना को ऑक्सीजन ऑक्सी एवं अनाक्सी श्वसन का कॉमन स्टेप माना जाता है। Which action is consider to be the both common state of the common step of the aerobic and anaerobic respiration, जिसमें कि glycolysis, fermentation, A N B none दिया हुआ है। तो ये आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन दिख रहा है, लेकिन आप याद रखना दो महत्वपूर्ण जो होता है रेस्पिरेशन यानी श्वसन। यहाँ पे श्वसन का मतलब सांस लेना नहीं है, श्वसन का मतलब ब्रेक डाउन ऑफ ग्लूकोज, यानी फिर कह सकते हैं आप फैट, कार्बोहाइड्रेट और आ, कहना चाहिए आ, कहना चाहिए प्रोटीन, ये तीनों का जो है ब्रेक डाउन होने के बाद जो energy निकलेगी, जो सीधा सीधा अल्टीमेटली ग्लूकोज के फॉर्म में नहीं जाएगा, तो वो ग्लूकोज का ऑक्सीकरण से सीधा संबंध है। यहाँ पे रेस्पिरेशन का संबंध किसके साथ है? ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से संबंधित है। तो अगर हम कहें कि ग्लाइकोलिसिस अगर वो होता है तो ग्लूकोज पायरुविक अम्ल में बन जाता है, तो इसे हम कहते हैं जो है आपके क्या कहते हैं, ई एम पी पाथवे भी कहते हैं, ई ई एम पी। ठीक है, मैं इसे इस प्रकार लिख देता हूँ, E M P. Embden, Meyerhof Parnas नाम के तीन साइंटिस्ट ने ये ग्लाइकोलिसिस साइकिल का खोज किया था, जिसमें कि ग्लूकोज किस में बदल जाता है, पायरुविक अम्ल में बदल जाता है। ठीक है, तो ये होता है आपका, ये जो होता है किसी भी रेस्पिरेशन, चाहे वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो या एब्सेंट में हो, एब्सेंस में हो, तो दोनों में कॉमन स्टेप माना जाता है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, A is the right answer. ठीक है, ये बात ध्यान रखना। उसके बाद एक और चक्र होती है, उसको कहते हैं क्रेब्स साइकिल। तो क्रेब्स साइकिल में यहाँ पे याद रखना, इसी जो पायरुविक अम्ल को फिर यूज़ किया जाता है आगे, और वहाँ से हम देखते हैं बहुत सारे एक लंबी प्रोसेस होती है और उसके बाद उसको energy प्राप्त होती है। इसका अंतिम उत्पाद क्या निकलता है, सिट्रिक एसिड निकलता है। इसे सिट्रिक एसिड साइकिल भी कह दिया जाता है। किसे कह दिया जाता है, क्रेब्स साइकिल को। क्रेब्स साइकिल को टी सी ए भी कह दिया जाता है। इसे को ही कार्बो जो है हम कह देते हैं साइक्लिक सॉरी सिट्रिक एसिड चक्र भी कह दिया जाता है। ठीक है, तो ये कहाँ पे होती है ये पूछा है। सिट्रिक एसिड साइकिल जो होता है, क्रेब्स साइकिल चक्रिया कहाँ संपन्न होती है, तो ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया। और इसी के ब्रेकडाउन के बाद तो है हमको energy प्राप्त होती है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया क्या कहा जाता है, कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। आई होप ये सभी बातें आपने नोटिस किया होगा, सभी चीज़ें समझे होंगे। किसी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। बहुत अलग-अलग एरिया से कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों का आपको यहाँ पे समावेश हम आपको ले लेकर आ रहे हैं, ताकि आप एग्ज़ाम में ज़्यादा अलग-अलग तरीके से इसे अप्रोच कर पाएँ।
कहीं पे प्रॉब्लम ना हो। ये जो क्वेश्चंस लिए जा रहे हैं ऑलरेडी किसी न किसी एग्जाम में प्रीवियस ईयर्स में पूछे भी गए हैं या फिर अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए हमने आप सभी के लिए इस प्रकार के क्वेश्चंस का कलेक्शन हम लेकर आए हैं। ठीक है, तो आई होप ये सभी बातें समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। आज के लिए विदा दीजिए। Thank you so much, have a nice day.